Welcome back to Vikas lifestyle compare video series में आपका स्वागत है। आज हमारे सामने खड़ी है urban SUV Kia Sonet. Peter olive colour में खड़ी है एच टी के प्लस वेरिएंट, जो अभी तक का सबसे वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट था, और व्हाइट कलर में खड़ी है इसका newly update model H T K optional. आइए देखते हैं क्या क्या डिफरेंस है एच टी के ऑप्शनल और एच टी के प्लस में। फीचर्स और प्राइसिंग वाइज कौन सा वेरिएंट आपके लिए बेटर है। सबसे पहले प्राइस से स्टार्ट कर लेते हैं। पेट्रोल इंजन में एच टी के ऑप्शनल की एक्स शोरूम कॉस्ट है नौ लाख चौबीस हज़ार नौ सौ रुपये। Insurance R T O other charges मिला के ऑन रोड प्राइस है दस लाख चौरासी हज़ार एक सौ छब्बीस रुपये। वहीं एच टी के प्लस वेरिएंट की एक्स शोरूम कॉस्ट है नौ लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ रुपये। Insurance R T O other charges मिला के ऑन रोड प्राइस है ग्यारह लाख सड़सठ हज़ार नौ सौ नौ रुपये। दोनों ही मॉडल्स के एक्स शोरूम में सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ और ऑन रोड प्राइस में एट्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस है। इस वेरिएंट में आपको पेट्रोल और डीजल दोनों ही इंजन का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन एच टी के ऑप्शन में आपको मैनुअल ट्रांसमिशन का ही ऑप्शन मिलेगा। लेकिन एच टी के प्लस में आपको तीन ट्रांसमिशन के ऑप्शन मिलेंगे। पहला diesel manual transmission, petrol manual transmission और turbo I M T transmission. H T K plus में आपको एक इंजन ऑप्शन ज़्यादा मिल जाता है। सबसे पहले बात कर लेते हैं newly launch model H T K optional के अपडेट की। एच टी के ऑप्शनल में मिलेगा आपको sunroof, L E D corrected tail lamps, fully automatic temperature control AC और रियर डिफॉगर। और इसके लिए कंपनी ने चार्ज किए हैं thirty five thousand rupees. Front profile से बात करें तो दोनों ही मॉडल्स में कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं है। दोनों ही मॉडल्स में मिलेंगे आपको फ्रंट पार्किंग सेंसर। दोनों ही मॉडल्स में आपको हेडलाइट सेम मिलेगी। एच टी के ऑप्शनल वेरिएंट में आपको फॉग लैम्प का ऑप्शन नहीं मिलेगा। फॉग लैम्प की जगह यहाँ पे दिया गया है पार्किंग लैंप और हेडलाइट्स में मिलेंगे आपको डीआरएल जैसे एलिमेंट। फ्रंट ग्रिल मिलेगी आपको मैट ब्लैक फिनिश में। ग्रिल के नीचे मिलेगा आपको ग्लॉसी सिल्वर फिनिश। यहाँ मिलेगा आपको डुअल वाइपर वॉशर और यहाँ मिलेगा आपको electric sunroof H T K optional variant में। शार्क फिन एंटीना, सिल्वर फिनिश में मिलेगा आपको रूफ रेल्स। आइए बात करते हैं एच टी के प्लस वेरिएंट की। एच टी के प्लस वेरिएंट में मिलेगा आपको फ्रंट फॉग लैंप्स, हेडलैम्प्स में मिलेगा आपको LED based DRL, halogen based light आती है, डुअल बैरल। दोनों ही मॉडल्स में हेडलाइट सेम आती है, बस डीआरएल का डिफरेंस है। इसके अलावा एच टी के प्लस वेरिएंट में मिलेगा आपको फॉग लैंप्स, फ्रंट की ग्रिल मिलेगी आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में, ग्रिल के नीचे मिलेगा आपको knurled matte chrome surround. Front profile से दोनों ही मॉडल्स में आपको चार डिफरेंस देखने को मिलेंगे। एच टी के प्लस वेरिएंट के मैनुअल ट्रांसमिशन में आपको SUNROOF का ऑप्शन नहीं मिलेगा। वहीं इससे नीचे वाले वेरिएंट एच टी के ऑप्शन में आपको SUNROOF का ऑप्शन मिलता है। एच टी के प्लस वेरिएंट के टर्बो इंजन में आपको SUNROOF का ऑप्शन मिलेगा। यहां मिलेगा आपको शार्क फिन एंटीना, सिल्वर फिनिश में रूफ रेल्स।
बॉडी कलर ओ मिलेंगे। यहाँ मिलेगा आपको manually folding electrically adjustable outside mirrors. Turn indicator का ऑप्शन आपको फेंडर पे मिलेगा। दोनों ही मॉडल्स में आपको 16 इंच के व्हील मिलेंगे। फ्रंट में आपको मिलेंगे डिस्क ब्रेक और रियर में आपको मिलेंगे drum brakes. 215 60 R 16 tyre profile है। बी पिलर मिलेगा आपको मैट ब्लैक फिनिश में, सी पिलर मिलेगा आपको बॉडी कलर। दोनों ही मॉडल्स में आपको डुअल टोन स्टाइल व्हील्स का ऑप्शन मिलता है। को ड्राइवर साइड से देखने पे आपको केवल एक चेंजेस देखने को मिलेगा, टर्न इंडिकेटर। लेकिन ड्राइवर साइड से देखने पे एक चेंजेस और मिलेगा, कीलेस एंट्री। HTK प्लस वेरिएंट में मिलेगा आपको कीलेस एंट्री। तीन हजार नौ सौ पंचानवे एम एम लेंथ है, पच्चीस सौ एम एम व्हील बेस है, सत्रह सौ नब्बे एम एम विद है, सोलह सौ बयालीस एम एम हाइट है। यहाँ मिलेगा आपको HTK प्लस वेरिएंट में electrically adjustable electric folding outside mirrors, LED turn indicator के साथ में। दोनों ही मॉडल्स में आपको सेम टायर साइज मिलेगा। यहाँ मिलेगा आपको dual tone style wheel. Suspension setup की बात करें तो फ्रंट में मिलेगा आपको कॉइल स्प्रिंग के साथ में मैकफर्सन स्ट्रट और रियर में मिलेगा कॉइल स्प्रिंग के साथ में couple torsion beam axle suspension. यहाँ मिलेगा आपको कीलेस एंट्री। बी पिलर मिलेगा आपको मैट ब्लैक फिनिश में, सी पिलर मिलेगा आपको बॉडी कलर्स, रियर में मिलेगा आपको ड्रम ब्रेक्स, व्हील्स के बीच में मिलेगा आपको किया का लोगो। दोनों ही वेरिएंट्स के लेंथ विद हाइट में कोई भी चेंजेस नहीं है। आइए बात करते हैं रियर प्रोफाइल की। रियर प्रोफाइल से दोनों ही वेरिएंट्स में आपको कोई भी डिफरेंस नहीं मिलेगा। दोनों ही मॉडल्स में आपको कनेक्टिंग टेल लैंप्स के फीचर्स मिलेंगे। नीचे मिलेगा आपको दो पार्किंग सेंसर और कैमरा, सोनेट की badging, dual tone bumper design मिलेगी। यहां मिलेगा आपको एग्जॉस्ट टेल पाइप। मिड में मिलेगा आपको सैटिन सिल्वर फिनिश में किया का logo, rear defogger, high mount stop lamp LED में। रियर प्रोफाइल से देखने में दोनों ही वेरिएंट्स में आपको कोई भी चेंजेस नहीं मिलेंगे। दोनों ही मॉडल्स में आपको rear defogger, rear camera, rear parking sensor का ऑप्शन मिलता है। साथ ही साथ दोनों ही मॉडल्स में मिलेगा आपको एलईडी कनेक्टेड टेल लैंप्स। यहाँ मिलेगा आपको रिफ्लेक्टर, डुअल टोन में बम्पर, सैटिन सिल्वर फिनिश में मिलेगा आपको किया का logo, high mount stop lamp LED में। यहाँ मिलेगा आपको शार्क फिन एंटीना। आइए बूट ओपन करके देखते हैं। दोनों ही मॉडल्स में मिलेगा आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन का ऑप्शन, रियर कैमरा। यहाँ मिलेगा आपको 385 लीटर का बूट स्पेस। पार्शल ट्रे का ऑप्शन आपको दोनों ही वेरिएंट में नहीं मिलेगा। Best in segment boot space मिलेगा आपको Kia SONET में। आइए HTK ऑप्शन का बूट ओपन करके देखते हैं। यहाँ भी मिलेगा आपको 385 लीटर का boot space. Rear partial tray का ऑप्शन नहीं मिलेगा। 60-40 split folding second row seats का भी ऑप्शन दोनों ही वेरिएंट में नहीं मिलेगा। दोनों ही वेरिएंट में आपको रियर सीट में एडजस्टेबल हेडरेस्ट का ऑप्शन भी नहीं मिलता है। आइए बूट क्लोज करते हैं। आइए HTK प्लस वेरिएंट का रियर साइड डोर खोल के देखते हैं। यहाँ मिलेगा आपको speakers, bottle holder, power window के control, utility space, satin silver inside door handles. यहाँ मिलेगा आपको मैनुअल सनशेड।
यहाँ मिलेगा आपको black seat upholstery, three point L R seat belts मिलेंगे, फिक्स हेडरेस्ट मिलेगा, full foldable second row seats मिलेगी। आइए रियर सीट से बैठ के देखते हैं। यहाँ मिलेगा आपको रियर एसी वेंट्स, दो सी टाइप चार्जिंग के पोर्ट, यूटिलिटी स्पेस। यहाँ मिलेगा को ड्राइवर सीट्स के पीछे पॉकेट का ऑप्शन, ड्राइवर सीट्स के पीछे पॉकेट का ऑप्शन नहीं मिलेगा। और ऐसे दिखता है HTK प्लस वेरिएंट का डैशबोर्ड। ऑल ब्लैक इंटीरियर मिलेगा। आइए HTK ऑप्शनल का रियर साइड डोर खोल के देखते हैं। रियर डोर्स पे मिलेगा आपको ब्लैक कलर की डोर पैडिंग्स, बॉटल होल्डर। यहाँ मिलेगा यूटिलिटी स्पेस, पावर विंडो के control, satin silver inside door handles, manual sunshade. यहाँ भी आपको HTK प्लस वेरिएंट की तरह ब्लैक सीट अपहोल्स्ट्री मिलेगी, साथ ही साथ आपको फिक्स हेडरेस्ट मिलेंगे। आइए रियर सीट से बैठ के देखते हैं। यहाँ मिलेगा आपको रियर एसी वेंट्स, दो सी टाइप चार्जिंग के पोर्ट, यूटिलिटी स्पेस। और ऐसे दिखता है HTK ऑप्शनल वेरिएंट का डैशबोर्ड। ऑल ब्लैक इंटीरियर मिलेगा आपको HTK ऑप्शनल में। यहाँ मिलेगा आपको SUNROOF. आइए HTK प्लस का ड्राइवर साइड डोर खोल के देखते हैं। यहाँ मिलेगा आपको keyless entry, black colour door paddings मिलेंगी, फोर स्पीकर टू ट्विटर का ऑप्शन मिलेगा आपको यहाँ पे, बॉटल होल्डर, अम्ब्रेला होल्डर। यहाँ मिलेगा आपको पावर विंडो के कंट्रोल्स, लॉक अनलॉक करने का बटन, ORVM के कंट्रोल्स। यहाँ मिलेगा आपको driver seat height adjustable, black seat upholstery मिलेगी आपको। यहाँ मिलेगा आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट। यहाँ मिलेगा आपको motor driven electric power steering, multi function plus steering wheel है। यहाँ मिलेगा आपको एक major difference, HTK plus variant में मिलेगा आपको engine start stop, traction control, park assist, ISG features, light के कंट्रोल्स। यहाँ मिलेगा आपको पैडल्स। आइए ड्राइवर सीट से बैठ के देखते हैं। यहाँ मिलेगा आपको multi function plus steering wheel, phone volume infotainment और वॉइस कंट्रोल, किया का लोगो, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के कंट्रोल्स। यहाँ मिलेगा आपको लाइट के कंट्रोल, वाइपर्स के कंट्रोल, डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो दिखाएगा door ajar warning, tyre pressure information. यहाँ मिलेगा आपको 8 inch touch screen infotainment system, support करेगा Android Auto, Apple CarPlay, voice recognition, Bluetooth, rear camera, adaptive guideline के साथ में। यहाँ मिलेगा आपको fully automatic temperature control AC, digital display के साथ में, ऑल ब्लैक इंटीरियर है। यहाँ मिलेगा आपको passenger side vanity mirror, day and night rear view mirror. आइए HTK ऑप्शन का ड्राइवर साइड डोर खोल के देखते हैं। यहाँ कीलेस एंट्री का ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। ब्लैक कलर डोर पैडिंग्स मिलेंगी। यहाँ मिलेगा आपको पावर विंडो के कंट्रोल्स, लॉक अनलॉक करने का बटन, ORVM के कंट्रोल्स, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ORVM का ऑप्शन नहीं मिलेगा। Satin silver inside door handles, tweeter. यहाँ मिलेगा आपको black seat upholstery, adjustable headrest मिलेगा। यहाँ मिलेगा आपको sunroof, motor driven electric power steering. HTK plus variant की तरह multi function plus steering wheel है। यहाँ पे मिलेगा आपको traction control, park assist, ISG features, engine start stop का ऑप्शन आपको HTK ऑप्शनल वेरिएंट में नहीं मिलेगा। यहाँ मिलेगा आपको पैडल्स। आइए ड्राइवर सीट से बैठ के देखते हैं।
यहाँ मिलेगा आपको फ़ोन वॉल्यूम इंफोटेनमेंट और वॉइस कंट्रोल, किया का लोगो, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के कंट्रोल्स, यहाँ मिलेगा आपको लाइट के कंट्रोल्स, यहाँ मिलेगा आपको वाइपर्स के कंट्रोल, यहाँ मिलेगा आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो दिखाएगा आपको डोर्स और वार्निंग, यहाँ मिलेगा आपको eight inch touch screen infotainment system, यहाँ मिलेगा आपको fully automatic temperature control AC digital display के साथ में, यहाँ मिलेगा आपको 12 वोल्ट का पोर्ट, यूएसबी पोर्ट, चार्जिंग के लिए पोर्ट। सेम इंटीरियर मिलेगा आपको दोनों ही वेरिएंट्स में। यहाँ मिलेगा आपको sunglass holder, day and night rear view mirror, यहाँ मिलेगा आपको इलेक्ट्रिक SUNROOF. आप एच टी के ऑप्शन लेंगे या एच टी के प्लस, कमेंट में जरूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।